लिए भी उपयोगी साबित होगा। इस क्षेत्र में निवेश और रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए ये एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। तो आज uttar pradesh में कुशीनगर को बड़ी सौगात मिलने जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंटरनेशनल हवाई अड्डे का उद्घाटन करने जा रहे हैं और आपको बता दें कि आज पहली फ्लाइट वहां पर श्रीलंका से आने वाली है। आज़ादी के पहले से लेकर आज तक की अनेक ऐतिहासिक घटनाओं का गवाह बने बिहार विधानसभा के शताब्दी वर्ष समारोह में शामिल होने के लिए बुधवार को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बिहार पहुंच रहे हैं। आपको बता दें, कल वो विधानसभा में शताब्दी स्तंभ का शिलान्यास करेंगे और ऐसे में शताब्दी स्तंभ पर बिहार का गौरवशाली इतिहास भी दिखाया जाएगा। आपको बता दें, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का बिहार विधानसभा से पुराना रिश्ता रहा है। बिहार के राज्यपाल रहते हुए वो कई बार विधानसभा भी आते जाते रहे हैं। ऐसे में बिहार विधानसभा कई ऐतिहासिक घटनाओं का गवाह बन चुका है, जिसमें जमींदारी उन्मूलन से लेकर शराबबंदी कानून तक लागू हुआ और इस भवन ने कई सरकारें, कई मुख्यमंत्री, कई विधानसभा अध्यक्ष भी देखे हैं। ऐसे में आजादी के बाद सत्रहवीं विधानसभा आते आते हजारों की संख्या में नए पुराने सदस्यों को भी इसने पुष्पित और पल्लवित होते हुए देखा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम 6 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वैश्विक तेल और गैस क्षेत्र के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों और विशेषज्ञों से बातचीत करेंगे। आपको बता दें, प्रधानमंत्री कार्यालय ने कहा है कि इस बातचीत का मुख्य विषय स्वच्छ विकास और स्थिरता को बढ़ावा देना है। इस दौरान भारत में हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में खोज और उत्पादन को प्रोत्साहित करने, ऊर्जा आत्मनिर्भरता, गैस आधारित अर्थव्यवस्था, स्वच्छ और ऊर्जा कुशल समाधानी के जरिए उत्सर्जन में कमी और हरित हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था और जैव ईंधन उत्पादन में बढ़ोतरी जैसे क्षेत्रों पर चर्चा होगी। इसमें प्रमुख बहुराष्ट्रीय निगमों और शीर्ष अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के सीईओ और विशेषज्ञ इस चर्चा में शामिल होंगे। इसमें आपको बता दें कि केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी भी मौजूद रहने वाले हैं। ऐसे में पीएमओ ने कहा है कि ये छठी ऐसी सालाना बातचीत होगी जो साल 2016 में शुरू हुई थी। इसमें तेल और गैस क्षेत्र के वैश्विक नेता भी शामिल होते हैं और ये इस क्षेत्र के प्रमुख मुद्दों, भारत के साथ सहयोग और निवेश के संभावित क्षेत्रों का पता लगाने पर विचार विमर्श भी करते हैं।
पंजाब में जारी राजनीतिक दंगल खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। पिछले महीने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद अब कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस से भी अलग होने का औपचारिक ऐलान भी कर दिया है। मुख्यमंत्री पद के इस्तीफे के बाद से ही कैप्टन कांग्रेस से अलग होने की बात कह रहे थे, लेकिन मंगलवार को उन्होंने नई राजनीतिक पार्टी बनाने का ऐलान भी कर दिया है। ऐसे में कैप्टन अमरिंदर के मीडिया सलाहकार रवीन ठुकराल ने ट्वीट कर नई पार्टी के ऐलान की बातचीत की और ऐसे में उसके बारे में बताया। उन्होंने कैप्टन अमरिंदर के हवाले से कहा कि पंजाब के भविष्य की लड़ाई जारी है, मैं जल्द ही अपनी राजनीतिक पार्टी का ऐलान करूंगा जो पंजाब, उसके लोगों और किसानों के हितों के लिए काम करेगी, जो एक साल से भी ज्यादा समय से अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रहे हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बीजेपी के साथ गठबंधन की ओर इशारा भी किया। उन्होंने कहा कि अगर किसानों का मुद्दा सुलझा लिया जाता है तो विधानसभा चुनाव में बीजेपी के साथ गठबंधन हो सकता है। कैप्टन ने कहा कि अगर किसानों के हित में किसान आंदोलन का हल निकाला जाता है तो 2022 में पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए सिटिंग अरेंजमेंट को लेकर भी उम्मीद की जा सकती है। इसके साथ ही अकाली दल से अलग हुई समान विचारधारा वाली पार्टियों जैसे कि ढींडसा और ब्रह्मपुरा गुटों के साथ भी गठबंधन की राह तलाशी जा सकती है। तो ऐसे में अब कैप्टन ने कांग्रेस से तो अलग होने का फैसला कर ही लिया था, लेकिन अब औपचारिक तौर पर ऐलान कर दिया है कि वो जल्द ही, बहुत जल्द ही एक नई पार्टी लेकर आने वाले हैं जो पंजाब के लोगों के लिए काम करेगी और पंजाब के किसानों के लिए काम करेगी। लखीमपुर खीरी में 3 अक्टूबर को हुई हिंसा के मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। जी हां, आपको बता दें, इस हिंसा में 4 किसानों समेत 8 लोगों की जान गई थी। ऐसे में चीफ जस्टिस एनवी रमन, रमन और जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस हिमा कोहली की एक पीठ मामले पर सुनवाई करेगी और इस पीठ ने 8 लोगों की हत्या के मामले में यूपी सरकार की कार्रवाई पर 8 अक्टूबर को असंतोष व्यक्त किया था। इस मामले में अभी तक केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा सहित 10 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। ऐसे में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को एक पत्र लिखकर 2 वकीलों ने घटना की उच्च स्तरीय न्यायिक जांच की मांग भी की थी और इसमें सीबीआई को भी शामिल करने के लिए कहा गया था। इसके बाद ही सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई शुरू की। हालांकि आपको बता दें कि किसानों का एक समूह यूपी में प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य की यात्रा के खिलाफ 3 अक्टूबर को प्रदर्शन कर रहा था। तभी लखीमपुर खीरी में एक एसयूवी कार ने 4 किसानों को रौंद दिया था। इसके बाद ही गुस्साए प्रदर्शनकारियों ने बीजेपी के 2 कार्यकर्ताओं और एक ड्राइवर की कथित तौर पर पीट पीट कर हत्या कर दी थी, जबकि हिंसा में एक स्थानीय पत्रकार की भी जान चली गई थी, जिसको लेकर अब इस पूरे मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है।
मथुरा के गिरिराज नगरी गोवर्धन के गांव पारसोली में विगत कई दिन से ब्रज महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है और शरद पूर्णिमा पर यहां दीपदान और भगवान कृष्ण की रास लीला का आयोजन भी किया जाता है। ऐसे में उत्सव में भारत के सभी प्रांतों के श्रद्धालु चंद्र सरोवर आकर सरोवर में दीपदान कर पुण्य लाभ कमाना और रास का आनंद लिया कर, करते हैं। ऐसे में शरद पूर्णिमा के दिन भगवान कृष्ण के द्वारा चंद्र सरोवर पर लगातार छह महीने तक ब्रज की गोपियों के साथ रास किया गया था, जिसमें ब्रजवासियों के द्वारा चंद्र सरोवर पर दीपदान का भी महा आयोजन किया गया था। कृष्ण कालीन इस प्रथा के चलते आज भी यहाँ दीपदान किया गया और रास का आयोजन किया जाता है। और इस दीपदान महोत्सव में पूरा चंद्र सरोवर धवल चंद्रमा की रोशनी में जगमगा गया और ऐसे में वहां पर देखने के लिए हजारों की संख्या में श्रद्धालु भी पहुंचे थे। वहीं गुजराती श्रद्धालुओं के द्वारा जहां गरबा का आयोजन किया गया, तो वहीं मध्य प्रदेश से आई एक महिला श्रद्धालु के द्वारा सरोवर के एक जमुना जी की शुद्धता के बारे में चर्चा की गई और बताया गया कि ब्रजधाम में ये स्थान बड़ा ही महत्व रखता है और हमें यहाँ आने से बड़ा ही आनंद भी होता है। तो तस्वीरें देख सकते हैं जहां पर ये महोत्सव का आयोजन किया गया, किस तरह से गुजरात से आई महिला पुरुष ये गरबा कर रहे हैं और ऐसे में पूरी तरह से जगमग रोशनी से नजारा ये नजर आया और वहां पर भारी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे।
मैं बैंगलोर से आई हूँ। वैसे तो मेरा मथुरा आना बहुत कम होता है, पर जब आती हूँ ये धरती नगरी मुझे बहुत प्यारी लगती है। हम सब खरगोन निवासी से हैं और हमारे मामा यहाँ लेके आए हैं, तो उन, उनकी तरफ से मुझे बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, हमको लेके आए हैं। यहाँ आके तो सही में बहुत पावन लगता है और मन इतना तृप्त हो जाता है कि ऐसा लगता है कि बस यहाँ यहीं रह जाए और ठाकुर जी के साथ ही रासलीला करते रहे हम।
क्या बात ठाकुर जी के चरण चरणारविंद की चरणारविंद की सेवा मिलती रहे।
अरे आप आपके द्वारा यहाँ पर दीपदान किया गया?
हाँ, हमने किया यहाँ पर दीपदान, बहुत बहुत आनंद आया
कैसा आनंद महसूस किया?
प्रेम भैया के सानिध्य में दीपदान किया।
और और
बोलो ना, प्रेम
के आंगन में हमने दीपदान किया है और मैं यही बोलना चाहती हूँ, मामा जी ने भी किया है।
हमारे मामा जी ने भी किया है।
और इसके साथ हम मैं ये बोलूँगी कि मैं सबको बोलूँगी कि आप मथुरा नगरी को बहुत अच्छा करिए और यमुना जी यमुना जी को बहुत, यही एक विनती है सबसे कि यमुना जी को प्लीज़ आप स्वच्छ रखिए, गंदगी ना करिए उसमें, क्योंकि वो हमारी माता है।
चंद्र सरोवर जाइए।
तो मेरी यही सबसे विनती है कि आप प्लीज़ यमुना नदी को स्वच्छता बनाए रखिए। जय श्री कृष्ण।
कोरोना टीकाकरण को लेकर 100 करोड़ का लक्ष्य पूरा करने के लिए भारत अब महज एक कदम ही दूर है। मंगलवार शाम तक देश भर में कुल टीकाकरण निन्यानवे करोड़ को पार कर चुका है, जिसके बाद अब लक्ष्य पूरा करने के लिए एक करोड़ टीकाकरण की आवश्यकता और बची है। माना जा रहा है कि बुधवार शाम तक भारत ये लक्ष्य बड़ी आसानी के साथ ही हासिल कर सकता है, जिसके साथ ही दुनिया में सबसे ज्यादा कोरोना वैक्सीन लगाने वाला एकमात्र देश भारत बन जाएगा। ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि अभी तक देश में कोरोना टीकाकरण निन्यानवे करोड़ को पार कर चुका है और इनमें से करीब उनतीस करोड़ लोग दोनों खुराक लेकर टीकाकरण पूरा करा चुके हैं। मंत्रालय ने बताया कि राज्यों के पास वैक्सीन का भंडारण भी है, जिसमें दस करोड़ से ज्यादा वैक्सीन उपलब्ध हैं। ऐसे में देश में सड़सठ हजार से ज्यादा केंद्रों पर कोरोना टीकाकरण चल रहा है। देश में करीब दो सौ इकतीस दिन बाद लगातार दूसरे दिन तेरह हजार से ज्यादा लोग कोरोना संक्रमित मिले हैं। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को बताया कि पिछले एक दिन में कोरोना संक्रमण के तेरह हजार अट्ठावन नए मामले सामने आए, जबकि एक सौ चौसठ लोगों की जान चली गई थी। फिलहाल देश में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ से ज्यादा हो चुकी है और अब तक कुल चार लाख से ज्यादा मरीजों की जान जा चुकी है। वहीं सक्रिय मरीजों की संख्या में लगातार कमी देखने के लिए मिल रही है। तो ऐसे में ये बेहद ही राहत वाली खबर है कि सक्रिय मामले कम हो रहे हैं और वैक्सीनेशन के मामले में भी अब भारत सौ करोड़ के लक्ष्य को पूरा करने के लिए एक कदम दूर है और उम्मीद की जा रही है कि आज शाम तक भारत सौ करोड़ वैक्सीन लगाने वाला पहला देश बन जाएगा। हिटमैन रोहित शर्मा रविवार को पाकिस्तान के खिलाफ दुबई में मैदान पर उतरते ही भारत की ओर से लगातार सात टी ट्वेंटी विश्व कप खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन जाएंगे। जी हां, साल दो हज़ार सात में पहला टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने वाली टीम इंडिया के एकमात्र सदस्य रोहित पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को पीछे छोड़ देंगे। हालांकि धोनी इस बार भी टीम के साथ खिलाड़ी नहीं बल्कि मार्गदर्शक के रूप में नजर आएंगे। यही नहीं, रोहित धोनी का सर्वाधिक विश्व कप मैच खेलने का रिकॉर्ड भी तोड़ देंगे। आपको बता दें, रोहित इससे छह दूर हैं और ऐसे में धोनी ने सभी मैच कप्तान के रूप में खेले हैं और इसमें से माही ने बीस मैच जीते थे जबकि ग्यारह मैच हारे थे। ऐसे में छह सौ तिरासी रन बनाए हैं रोहित ने और रोहित ने उनतालीस और एक सौ सत्ताईस की औसत से रन बनाए थे। इसमें छह अर्धशतक भी शामिल हैं। ऐसे में विराट कोहली के बाद सर्वाधिक रन बनाने के दूसरे नंबर पर हैं। रोहित के अलावा छह और क्रिकेटर भी हैं जिसमें सातवां विश्व कप खेल रहे हैं। इनमें से बांग्लादेश के तीन सर्वाधिक क्रिकेटर शामिल हैं। साथ ही आपको बता दें कि पाकिस्तान के भी शोएब मलिक का एक नाम भी इसमें शामिल है।
बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की जमानत पर अदालत आज सुनवाई करेगी। दरअसल Aryan cruise rave party drugs मामले में जेल में हैं और आर्यन की जमानत पर सुनवाई कर रही स्पेशल एनडीपीएस कोर्ट में पिछली सुनवाई के में जमानत पर फैसला सुरक्षित रख लिया गया था। एनसीबी ने 14 अक्टूबर को विशेष एनडीपीएस अदालत में बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की जमानत अर्जी का विरोध करते हुए दावा किया था कि वो मादक पदार्थों के नियमित उपभोक्ता हैं। आर्यन खान को क्रूज शिप पर कथित तौर पर मादक पदार्थ जब्त करने के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया है। ऐसे में एनसीबी ने उन्हें 3 अक्टूबर को गिरफ्तार किया था और नारकोटिक्स ड्रग्स एंड कंपनी के मामले में एक विशेष न्यायाधीश वीवी पाटिल की अदालत में आर्यन खान और दो अन्य अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा ने भी जमानत की याचिका दायर की है। एनसीबी का पक्ष रखने के लिए एक सॉलिसिटर जनरल अनिल सिंह ने दावा किया कि ऐसे सबूत हैं जो दिखाते हैं कि आर्यन खान कई सालों से इस तरह के पदार्थों का इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने इसके साथ ही खान के व्हाट्सएप चैट के हवाला देते हुए उनके साजिश में शामिल होने का आरोप भी लगाया था, जिस पर आज इस पूरे मामले पर सुनवाई होती है और देखने वाली बात है कि क्या आज आर्यन खान को कोर्ट जमानत देगा या फिर नहीं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शहर के अटल बिहारी वाजपेयी प्रेक्षागृह से प्रचार वाहनों को हरी झंडी दिखाकर संचारी रोग पखवाड़े का शुभारंभ कर दिया है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि इस अभियान के सफल संचालन से पूरे प्रदेश में जेई और एससी, मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया और जैसे रोगों पर प्रभावी नियंत्रण लगेगा। इस अवसर पर उन्होंने स्वास्थ्य विभाग, आईसीडीएस और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, पंचायती राज, नगर विकास विभाग, मनरेगा विभागों के प्रदर्शनी स्टॉल का भी निरीक्षण किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना रोकने के लिए uttar pradesh पूरी दुनिया में एक मॉडल बना हुआ है। उन्होंने कहा कि ये एक टीम वर्क का परिणाम है। जब सभी लोग एक दिशा में सोचते हैं और उसके अनुरूप प्रयास करते हैं तो उसके बेहतर परिणाम आते हैं। इसके पहले उन्होंने कहा कि वैश्विक महामारी कोरोना को सफलतापूर्वक नियंत्रण करने के लिए उपरांत इस साल हमारा तीसरा संचारी रोग नियंत्रण का विशेष अभियान शुरू हो रहा है, जिसको जनपद बस्ती से पूरे प्रदेश के लिए इसका शुभारंभ करते हुए बहुत ही आनंद की अनुभूति हुई है। सीएम योगी ने कहा कि 4 साल पहले इस समय बस्ती जनपद के दर्जनों बच्चे इस दिमागी बुखार की चपेट में आते थे और उस महामारी के खिलाफ हम लोगों ने अभियान का शुरू शुभारंभ किया था और उस समय अंतर्विभागीय और जनमानस के साथ संवाद का क्या महत्व होता है, हमने इस ताकत को पिछले चार सालों में महसूस किया है। उन्होंने कहा कि पहले चरण में इस अभियान को गोरखपुर और बस्ती मंडल के सात जनपदों में शुरू किया गया और इसके बाद बाकी अड़तीस जिलों में भी और पूरे प्रदेश में संचारी रोग नियंत्रण अभियान संचालित किया जा रहा है। उन सभी स्थलों और पर हम लोगों से ने इस अभियान को व्यापक रूप में शुरू किया और तीन साल के अंदर हम लोगों ने लगभग दिमागी बुखार को पिचहत्तर फीसदी तक नियंत्रण करने और मौत के आंकड़ों को पंचानवे प्रतिशत तक नियंत्रण करने के लिए सफलता भी प्राप्त की है। uttar pradesh में भी टीकाकरण का नया रिकॉर्ड बन गया है। जी हां, सोमवार शाम तक 12 करोड़ से ज्यादा लोगों को टीके लगाए जा चुके हैं और अब तक आपको बता दें कि बासठ दशमलव छह सात फीसदी लोगों को पहली डोज दी जा चुकी है। प्रदेश में अब तक 8 करोड़ 15 लाख से ज्यादा जांच हुई है। ऐसे में आपको बता दें कि 17 लाख से ज्यादा लोगों का टीकाकरण हुआ है। अब प्रदेश में कुल बारह करोड़ छब्बीस हजार नौ सौ छब्बीस लोगों का टीकाकरण हो चुका है। इसमें से नौ करोड़ बत्तीस लाख बारह हजार छह सौ तिरानवे को पहली डोज दी जा चुकी है, जबकि अड़सठ लाख से ज्यादा लोगों को दूसरी डोज दी जा चुकी है। वहीं यूपी सर्वाधिक टीकाकरण वाला पहला राज्य हो गया है और आपको बता दें कि कोविड टीकाकरण के लिए सत्रह दशमलव पांच तीन फीसदी से ज्यादा लोग पूरी तरह से कोविड टीका कवर प्राप्त कर चुके हैं और इसी तरह बासठ दशमलव छह सात फीसदी लोगों ने कम से कम पहली डोज लगवा ली है। आपको बता दें कि यूपी में 548 ऑक्सीजन प्लांट से में से 501 ऑक्सीजन प्लांट की क्रियाशील भी हो चुके हैं। मेरठ के पूर्व सांसद हाजी शाहिद अखलाक जल्द ही अपने अगले सियासी कदम के संबंध में खुलासा कर सकते हैं। उनके फेसबुक पोस्ट के बाद शहर की सियासत गर्म है। कहा जा रहा है कि शाहिद अखलाक जल्द ही असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी में शामिल हो सकते हैं, लेकिन उन्होंने लखनऊ में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से मुलाकात की। इससे उनके सपा में जाने की चर्चा भी तेज हो गई है। दरअसल हाल ही में मुजफ्फरनगर के पूर्व सांसद कादिर राणा ने भी समाजवादी पार्टी ज्वाइन की है। वहीं अब अंदाजा लगाया जा रहा है कि शाहिद अखलाक भी जल्द ही सपा में शामिल हो सकते हैं। पूर्व सांसद शाहिद अखलाक ने कहा कि अखिलेश यादव से मुलाकात अच्छी रही। शाहिद अखलाक, आपको बता दें, साल 2004 में बसपा के टिकट पर मेरठ से सांसद चुने गए थे। वो मेरठ के मेयर भी रह चुके हैं। साल 2009 में सेकुलर एकता पार्टी बनाकर उन्होंने मेरठ से चुनाव लड़ा था। साल 2014 में लोकसभा चुनाव लड़ा था। वहीं अब उनके सपा में शामिल होने को लेकर वेस्ट यूपी की मुस्लिम सियासत में हलचल काफी तेज हो गई है।
अखलाक के सपा में शामिल होने की चर्चा तेज हो गई, क्योंकि अखिलेश यादव से उन्होंने मुलाकात की, इसलिए काफी सियासत भी गर्मा गई। लेकिन कहा यह जा रहा है कि शाहिद अखलाक शायद असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। खैर, अब क्या कुछ वो करेंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन मेरठ में सियासत काफी गर्म इस समय नजर आ रही है। Uttarakhand में ऊंचाई वाले इलाकों से लेकर तराई वाले क्षेत्रों में तीन दिनों तक भारी बारिश की वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया था। लेकिन केदारनाथ धाम में भी बारिश से तीर्थ यात्रियों और व्यापारियों, तीर्थ पुरोहितों और मजदूरों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। इस दौरान तीर्थ पुरोहितों को प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत की बारिश को कम और ज्यादा करने वाले ऐप की याद आ गई और उन्होंने शिक्षा मंत्री के से पहाड़ में हो रही बारिश से निजात दिलाने की मांग की। हालाँकि केदारनाथ धाम में दोपहर के बाद से ही मौसम खुल गया और तीर्थ यात्रियों ने राहत की सांस ली। आपको बता दें कि बरसाती सीजन के दौरान प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के बयान दिया था उन्होंने और कहा था कि अब ऐसा ऐप आने जा रहा है जिससे बारिश को कम और ज्यादा किया जा सकता है। इसके साथ ही जो इस स्थान पर बारिश नहीं हो रही वहां भी बारिश कराई जा सकती है। ऐसे में केदारनाथ धाम के तीर्थ पुरोहितों को उच्च शिक्षा मंत्री के इस बयान की याद आ गई और उन्होंने कैबिनेट मंत्री से निवेदन किया कि वो इस ऐप का इस्तेमाल करें और जल्द से जल्द लोगों को राहत दिलाएं। आपको बता दें कि केदारनाथ धाम सहित जिले में तीन दिनों से हो रही बारिश की वजह से तीर्थ यात्रियों, व्यापारियों और आम जनमानस को भारी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है और बारिश के जहां देखते हुए राजमार्ग से लेकर लिंक मार्ग तक बंद हो गए थे, तो वहीं तीर्थ यात्रियों को होटल में रोका गया है और मौसम खुलने के बाद ही यात्रा करने की सलाह भी दी गई है। हालांकि केदारनाथ धाम में कल दोपहर के बाद से ही मौसम खुल गया और धूप भी खिल गई, जिसके बाद तीर्थ यात्रियों ने राहत की सांस ली। और इसी के साथ Good Morning India में बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.